स्वागत है साथियों आपके अपने ही चैनल MASTERMIND पे। मित्रों, कहा जा रहा है कि नियोजन का फर्जीवाड़ा जन्मतिथि से खुला। ये आज का रिपोर्ट है जो कि हिंदुस्तान से है और मुजफ्फरपुर से है। मुजफ्फरपुर अनामिका जी के द्वारा लिखा गया है, कहा गया है, जरा सुनेंगे आप लोग। कहा जा रहा है कि जन्मतिथि उन्नीस सौ बिरासी से लेकर उन्नीस सौ चौरासी की और दावा 2001 से पहले तीन साल तक अनौपचारिक शिक्षा में काम करने का। अब देखिए, ये तो पहले फर्जी शिक्षकों से न्यूज है। अब यहाँ आपको समझना है कि अनौपचारिक शिक्षक क्या होता है। अगर आप एक शिक्षक बनने जा रहे हैं तो इस बात को समझना होगा कि अनौपचारिक शिक्षा क्या होती है। वैसी शिक्षा जिसमें पाठ्यक्रम निर्धारित नहीं रहता है, समय निर्धारित नहीं रहता है, शिक्षण विधियां नहीं रहती है, जो आस पड़ोस समाज से होता है, घर से होता है, उसको हम लोग बोलते हैं अनौपचारिक शिक्षा। हुआ क्लियर? अब रही बात औपचारिक शिक्षा, तो औपचारिक शिक्षा जो आप विद्यालय में बच्चों को देने जा रहे हैं वो आपका औपचारिक शिक्षा हुआ। उसमें पाठ्यक्रम निर्धारित है, समय निर्धारित है, शिक्षण विधियाँ है, उसमें मूल्यांकन की प्रक्रिया है, तो उसमें सब लिम है उसमें, तो उसको हम लोग औपचारिक शिक्षा बोलते हैं। तो कहा जा रहा है कि औपचारिक शिक्षा में काम करने का इसी दावे के आधार पर अभी शिक्षा विभाग समेत विभिन्न कार्यालय में नियोजन के लिए आने वाले इन कर्मियों की जन्मतिथि ने अनौपचारिक शिक्षा नियोजन का फर्जीवाड़ा सामने ला दिया है। ये जो नियोजन चल रहा है अनौपचारिक शिक्षकों का चल रहा है, समझे, औपचारिक का नहीं। जिस नौकरी के लिए न्यूनतम आयु 18 साल है उसमें इस जन्मतिथि वाले अभ्यर्थियों ने 2001 से पहले तीन साल तक लगातार काम करने का कागजात सौंपकर अभी के नियोजन के लिए अपना दावा ठोका है। अब बताइए, न्यूनतम आयु तो 18 वर्ष है, लेकिन जन्मतिथि ये अभ्यर्थी वाले 2001 से पहले तीन साल का अनुभव लगा करके कागज कागजात दे रहे हैं। विभाग ने उन्नीस सौ अस्सी या उसके बाद भी जन्मतिथि वाले सभी अभ्यर्थियों की जांच का आदेश दिया है। निदेशक जन शिक्षा सह अपर सचिव कुमार रामानुज ने डीओ और डीपीओ साक्षरता को इस संबंध में निर्देश दिया है। निदेशक का निर्देश है कि ऐसे अभ्यर्थी जिनकी जन्मतिथि उन्नीस सौ अस्सी या उसके बाद की है, उसकी उनके कागजात की और तीन साल काम करने के कागजात के दावे की सच्चाई जो है कराई जाए, क्या वो सत्य है कि असत्य है, इसकी जांच की जाए। निदेशक ने इन अभ्यर्थियों के दावे को संदिग्ध मानते हुए सवाल उठाया है कि इसमें फर्जीवाड़ा किया गया है।
अनौपचारिक शिक्षा के निर्धारित समय ने खोली पोल। निदेशक ने कहा कि 1980 के आसपास यह योजना शुरू की गई थी। अब बताइए 1980 में तो शुरू हुआ था, 2001 में इसे बंद कर दिया गया, तीन साल के लिए चला है और 2001 में इसको बंद कर दिया गया है। वर्तमान में कोर्ट और विभाग के निर्देशानुसार इस योजना से जुड़े लोगों का नियोजन विभिन्न विभागों में किया जा रहा है। अब जो बंद कर दिया गया सरकार के द्वारा तीन साल के बाद, तो इनका जो है नियोजन अलग अलग विभाग में किया जा रहा है। उसी में जो है बहुत आदमी फर्जीवाड़ा बना करके दे रहा है कि हाँ हमने तीन साल काम किया। अब बताइए, लेकिन उनकी जन्मतिथि कम है, फिर भी वो सब ऐसा फर्जीवाड़ा काम कर रहे हैं। जिले में कई लोगों का नियोजन आरडीडी कार्यालय और डीओ कार्यालय में भी किया गया है। अब बताइए, इनमें से जो जिनका सत्य है, सही पाया गया, उनका तो नियोजन होना ही है, तो उनको जो है नियोजन कर दिया गया है। डीपीओ स्थापना अब्दुल सलाम अंसारी ने कहा कि जब 2001 में यह योजना बंद हो गई तो 1980 या उसके बाद की जन्मतिथि वाले इसमें काम कैसे कर सकते हैं। बात सही है। देखिए, ये योजना जो है 1980 में आया है। अब किसी का अगर उन्नीस सौ इक्यासी जन्मतिथि हो, उन्नीस सौ बिरासी हो, तिरासी हो, 2001 हो, तो वो कहेगा कि नहीं हम इसमें काम किए, हमको नौकरी दीजिए, तो क्या होगा जरा सोचिए। तो वहीं डीपीओ स्थापना अब्दुल सलाम अंसारी ने कहा है कि 2001 में योजना बंद कर दी गई है, उन्नीस सौ अस्सी या उसके बाद की जन्मतिथि वाले इसमें काम कैसे कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि ऐसे अभ्यर्थियों की सूची विभाग से भेजी गई है, इनके तीन साल के काम के कागजात की जांच कराई जा रही है। जिला समेत प्रमंडल के सभी अभ्यर्थियों की जांच कराने का निर्देश मिला है। तो ये था साथियों अनौपचारिक शिक्षा से रिलेटेड न्यूज जो उन्नीस सौ अस्सी में लॉन्च हुआ था और 2001 में बंद हो गया, और इसको लेकर के जो है बंद हो गया तो जिन अभ्यर्थियों का पात्रता सही है उनकी नियोजन हो रही है और हुआ है, जिनका गलत हुआ है उसका नियोजन नहीं होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो अपने साथियों में इसको ज़रूर शेयर कर दें और हमारे बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारा कोई भी नोटिफिकेशन जाए मित्रों तो आप लोगों तक जल्द से जल्द पहुंच सके। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।